नमस्कार दोस्तों पित्री पक्ष चालू हो चुका है लेकिन पित्री पक्ष में पालन किसे करना है ये भी जान ले अगर आपके माता पिता जिवित हैं तो आपको पालन नहीं करना है अगर आपके माता पिता नहीं है या फिर आपके मान लीजे दादा दादी नहीं है तो आ फिर पालन करने का बिधान नहीं है क्योंकि पित्री देव स्वर्ग लोग की और प्रस्थान कर चुके होते हैं तो दोस्तों हमने कहा कुछ चीजें हैं जिसे नहीं खानी चाहिए इस पित्री पक्ष के दौरान और स्राद पक्ष इसमें खाना का सबसे ज्यादा महत्त होता है और पित्रों की आत्मा की सांती के लिए पुजापाट तो किया ही जाता है और साथ ही इन 15 दिनों में आप लहसन प्याज का सेवन नहीं कीजेगा और जैसे सात्वी भोजन ही घर में बनना चाहिए और उसमें नौन बेज अलकोहल का तो बिल्कुल भी सेवन नहीं करना है उ पुरत की दाल नहीं खानी चाहिए इसमें और बासी भोजन नहीं खाईएगा क्योंकि पित्री पक्ष में बासी भोजन करने से स्वास्त मस्यां भी होती है और स्वास्त की दिश्टी से यह हानी का रख है चना और चना का सत्तू नहीं खाना है पित्री पक्ष के दौरान औ और आप साधा नमग खा सकते हैं मसूर की डाल तो बिलकुल भी नहीं खाना चाहिए और अगर आप आपका सबकुछ अमवस्या के दिन आप ब्रहमनों को या गरी बैक्तियों को खाना खिलाने के बाद कुछ भी खाये पोई दिकत नहीं है लेकिन इस समय इन चीजों से साग लहसन प्याज नॉनवेज जिसे मांस मदिया कहते हैं और सत्तु इंची जों का सेवन मत कीजिएगा और तुलसी के पत्ते आप खा सकते हैं यह भी बहुत अच्छा है संभब हो तो आप गंगा जल डालके जल में असनान कीजिएगा ऐसा करने से कुंडली के जो बड़ दधन योग बन गया तो राहु चंद्रमा राहु सूर गुरु राहु यह सब बुरे दोस होते हैं इनको समाप्त करने के लिए पूरे पित्री पक्ष में कभी अगर संभव हो तो किसी पवीतर नदी में नहा लीजेगा या फिर अपने घर में ही जल में गंगा जल थोड़ हर हर महादी